नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज की इस एपिसोड में wipro stock को डिस्कस करेंगे। wipro stock में पहले तो टेक्निकली क्या हुआ है पास्ट वन मंथ में उसको समझें, फिर आगे के ट्रेंड को समझेंगे। तो प्रीमियम टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है, उसको ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। सबसे पहले इस बात को समझें कि ये 520 पे कंसोलिडेट कर रहा था, एक ब्रेकडाउन हुआ, 480 वाले लेवल्स पे कंसोलिडेट करा, फिर ट्रेंड कंटिन्यू हुआ और सेम लेवल से रिजेक्ट हुआ, यानी यहां से बड़े रिजेक्शन नहीं है। अब जो 520 के आसपास से ब्रेकआउट करेगा तो ये पूरा डेप्थ जो है ये टारगेट आएगा जो 580 620 तक के लेवल्स को इजीली हिट करते दिख सकता है। तो सबसे पहले ये समझे कि जो ग्लोबली बाजार है, जो अमेरिकन बाजार है, वो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में काफी तेजी दिखी और तेजी रेट कट के एक्सपेक्टेशन के कारण ही है। और इसके अलावे wipro में कुछ पार्टनरशिप की न्यूज भी हमने सुना और कुछ ईसॉप वाले न्यूज भी पहले हमने सुने थे, तो ये सभी न्यूज जो है इस स्टॉक को लेकर के कंटिन्यूअस पॉजिटिव दिख रहा है। और टेक्निकल ट्रेंड भी देखें तो वीकली टाइम फ्रेम पे सेक्टर को आउट परफॉर्म करा है और मुझे लग रहा है कि यहाँ इस समय रडार पे इसको लेना चाहिए। एक बार इसके वॉल्यूम देखेंगे तो वॉल्यूम तो नॉमिनल ही है, लेकिन जिस प्रकार से वीकली टाइम फ्रेम पे इसने सेक्टर को आउट परफॉर्म करा है, अभी भी देखें तो ये 528 के लेवल से ब्रेकडाउन करे जो कि रेजिस्टेंस है। 528 के लेवल को रडार पे लेंगे, एक बार 528 के लेवल को ब्रेकआउट किया, फिर आप समझिए कि यहां से ये ट्रेंड कंटिन्यू आपको ऊपर के तरफ दिख सकता है, जो प्रोबेबली 580 से लेकर के 620 तक के लेवल्स को टच करेगा। और वीकनेस की बात की जाए तो 494 के नीचे ही वीकनेस होगा। जब तक 490 के लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करे तब तक समझे कि ओवरऑल जो ट्रेंड है वो ट्रेंड काफी स्ट्रांग है। और यहाँ देखेंगे जो पूरा सेक्टर है वो सेक्टर ऊपर से ही ब्रेकडाउन हुआ है और एक बार इस सेक्टर को अगर ऊपर के तरफ 42520 के ऊपर जाए तो एक बड़े ट्रेंड एक्सपेक्ट किया जा सकता है।